जब भी slab की casting होती है तो as a civil engineer आपको भी आपके एरिया में कोई पूछ सकते है कि कितना cement मंगाएं कितना cement लगेगा कितनी sand लगेगी कितना aggregate लगेगा तो वो calculation करना आपको आनी चाहिए दूसरी चीज गर्की construction में ये बहुत most important चीज होती है तो आज इस वीडियो में आप सीख estimation निकाल सकते हो कि आपकी जो slab होगी उसमें cement कितना लगेगा उसमें बजरा कितना लगेगा अरेती कितनी लगेगी ये सब चीजे इस वीडियो के बाद आप निकाल सकते हो तो complete वीडियो देखना छोटी वीडियो कोई बड़ी वीडियो नहीं है मतलब 4-5 मिनिट आपको ल मिलती है बस आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेने और बेल आइकन दबा लेने तो अभी हम स्टार्ट करते हैं तो मैं एक्जेंपल लिए है लैट की है मतलब यह हमारी अभी पास्ट में एक slab हुई उससे ही reference लिया हुआ जो भी है slab thickness है 800 mm थी जो mix design हमने यूज किया उसमें वो सा M20 1 ratio 1 ratio 0.5 ratio 3 तो minimum भी जो आपको यूज करना है slab में इंटरव्यू के question भी है वो कौन सा M20 यूज करना है और जो thickness minimum रखनी होती है slab वो कितनी 125 mm होती है यह चीज आप आपको ध्यान रखनी है और one-way slab के लिए मैं आपको बता रहा सेंट पास होती है one mm से और रिटेन होती है 600 micron में वो सेंट आपको यूज करनी चाहिए तो सबसे पहले क्या हमारा ग्याना सो स्केर फीट का हमारा वो है घर है इसको क्या हमें पहले स्केर मीटर में convert कर लेता हूँ ठीक है क्योंकि यह जो हमें procedure बताऊंगा यह किसमें स्केर में हमें help करेगा तो स्केर में इसको convert करने के लिए क्या है इसको divide कर दिया हमें 10.76 तो यह convert हो गया 102.23 स्केर में हमारा convert हो गया ऐसे ऐसे आपको करते जाना है और notes बना लो इससे आप इसली निकाल भी सकते हो तो volume हमारा कैसे निकल जाएगा हमारा है 102. यह हमारा आ गया into हम तो हमें वाल्यूम इल गया हमारा स्लैब का वाल्यूम कितना आ गया 15.33 क्यों मिक ठीक है 15 MQ लगवग हमारा वो आ गया तो एक MQ के लिए जो हमने आज तक ऐसे काम किया है जहां डिजाइन में मिक्स डिजाइन में देखा जाता है तो एक MQ M20 का कितना सीमेंट बैग लगते हैं 7.95 मतलब इतने सीमेंट बैग उसमें लगते ही है जितना भी हमारा जो मिक्स डिजाइन होते हैं लग लग भी होते हैं तो साथ से उपर ही बैग M20 में लगते है सैंड कितनी लगते है 0.146 बरास एग्रिगेट कितने लगते है, 0.92 ब्रास, अगर जिसको ब्रास का नहीं पता है, मैंने को मैंसे करहों मैं इसको ब्रास का भी आपको इसली बता दूँगा, स्टील बार कितना लग जाता है, स्लैब में, थमरूल के हिसाब से, यह थमरूल कहां से हुआ है, मतलब जो हमारे हमन 10 mm और 8 mm, 10 का हमारा में बार रहता है और डिस्टिबिशन, तो 15 mm यह हो गया हमारा, इसके लिए हमें M20 की कॉंटिटी नहीं का लिए है, तो सीमेट कितना लगेगा हमारा, जो हमारी कॉंटिटी, वॉल्यूम आया होगा, उसको मुल्टिपलाई कर देना हमारा, कितने बैग 1 में लगते हैं, तो अधर से हमारा निकल जाएगा, 121.87 बैग हमारे, सीमेट लगेगा, 1100 स्केर फीट की, जो हमारी स्लैब है, और सैंड कितना लगेगा, जो हमारा वाल्यूम होगा, उसको मुल्टिपलाई कर देंगे, एक M3 में कितना हमारा लगा था, 0.29 से मुल्टिपल ब्रास, वो स्टील के लिए कितना था, 1 MQ के लिए हमारा था, 80 kg, तो इसको मुल्टिपलाई कर देंगे, हमारा जो वाल्यूम होगा, 80 kg इंटू, जो वाल्यूम तो हमें मिल जाएगा, 1.226 kg हमारा, उसमें स्टील लगेगा, तो इधर से हो गया हमारा, कितना मतलब, मैटीर मंगवा सकते हो, तो यह था हमारा सिंपल सा फंडा की, जो हमारा वाल्यूम रहेगा, उसको एक MQ में कितना हमारा आता है, थाम रूल के इसाब से, तो उसको उसके साथ में मुल्टिपलाई कर जाएगे, तो हमें वो मिल जाएगा स्टील, तो फ्रेंट्स चैनल को सब्सक्र करो, शेर करो, और बेल आइकन को दबाखे नेक्स्ट वीडियो का अपडेट पाओ, थैंक्यू,